इंडिया में सबसे सस्ती सनरूफ वाली गाड़ियां कौन सी है और गाड़ियों के किस वेरियंट में आपको सनरूफ मिलता है और उसकी कीमत क्या है तो आपको इस वीडियो में ये पता लग जाएगा चलिए शुरू करते हैं टॉप लिस्ट प्रोवाइडर हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब करें नए नए वीडियो देखने के लिए किया सेल्टोस ये फाइब सेटर कार है इस गाड़ी के हट्टी एक्स वान पॉइंट फाइफ वेरियंट में आपको सनरूफ मिलता है जिसके एक्शोरूम कीमत 13,34,000 रुपे की है इस गाड़ी में आपको दोन इंजन का ओप्शन मिलता है डिजल और पैट्रोल का और दोनों ही ट्रांस्मिशन का ओप्शन इसमें 1.4 और 1.5 लिटर पैट्रोल इंजन मिलता है यानि कि पैट्रोल में दो इंजनों का ओप्शन और डिजल में एक इंजन का ओप्शन जो की 1 1.5 लिटर डिजल इंजन है फिर आई होंडा सिटी इस गाड़ी में भी आपको सन्रूफ मिलता है इस गाड़ी के VX MT वेरियंट में आपको मिलता है सन्रूफ जिसकी कीमत है 12,25,000 रुपे की और गाड़ी में दोनों इंजनों को ओप्शन मिलता है डिजल और पैट्रोल का जोईस कर सकते हैं इसमें 1.5 लिटर पैट्रोल इंजन और 1.5 लिटर डिजल इंजन को ओप्शन मिलता है फिर आई है महिंद्रा एक्स यूवी 3OO ये 5 सिटर कार है इस गाड़ी में भी आपको सन्रूफ मिलता है वो भी W8 वेरियंट में है इसकी कीमत है 10,64,000 रुपे की ये इस गाड़ी भी आपको दोनों इंजनों को ओप्शन मिलता है डिजल और पैट्रोल के और दोनों ही ट्रांस्मिशन के ओप्शन में इसमें 1.2 लिटर पैट्रोल इंजन को ओप्शन और 1.5 लिटर डिजल इंजन को ओप्शन मिलता है फिर आई हंडाई वरना वरना एक 5 लेकिन खुबसूरत से डानकार है इस गाड़ी के SX variant में आपको sunroof मिलता है जिसकी कीमत है 10,70,000 रुपे की इस गाड़ी में भी डिजल और पैट्रोल दोने इंजिनों को option मिलता है और दोनों ही transmission को option इसमें पैट्रोल में दो इंजिन को option और डिजल में एक जो पैट्रोल मे इस गाड़ी में भी आपको sunroof मिलता है और जिस variant में मिलता है वो है 1.5 पैट्रोल टाइटेनियम पलस वेरियंट में जिसकी कीमत है 10,66,000 रुपे की इस गाड़ी में दोनों इंजिनों को option मिलता है डिजल और पैट्रोल है और दोनों ही transmission को option पैट्रोल में इसमें 1.5 डिजल इंजिन फिर ये टाटा निक्सोन ये 5 सेटर कार है लेकिन टाटा कमपने की खुबसूरत कार है इस गाड़ी के XZ पलस एस वेरियंट में आपको sunroof मिलता है जिसकी कीमत है 10,24,000 रुपे की और इस गाड़ी में भी दोनों इंजिनों को option मिलता है आप समझ गए इसमें 1.2 litre petrol engine जो की automatic और manual दोनों transmission के option में मिलता है ये engine जो इसमें 1.5 litre diesel engine है उसमें भी आपको दोनों transmission का option मिलता है आपको इस अभी choice कर सकते automatic gearbox या manual gearbox में से फिर ये Kia Sonnet ये गाड़ी new car है जो कि अभी फिलाल launch हुई है और काफी खुबसूरत कार है और सस्ती कार है इस गाड़ी के HTX turbo IMT variant में आपको sunroof मिलता है जिसकी कीमत है 9,99,000 रुपे की और गाड़ी में 1.0 और 1.2 litre petrol engine का option और 1.5 litre diesel engine का option मिलता है और दोनों ही transmission का option फिर ये Hyundai Venue, Venue car का तो आपको पता ही है क्योंकि इस गाड़ी को काफी time हो चुका है इसके SX turbo variant में आपको sunroof मिलता है इसकी कीमत है 9,99,000 रुपे की इस गाड़ी में भी दोनों इंजनों का option मिलता है डिजल और पैट्रोल का और दोनों ही transmission का option automatic और manual का इसमें 1.0 और 1.2 lit पैट्रोल इंजन और 1.5 लिटर डिजल इंजन का option मिलता है फिर दूसरे नंबर पर सस्ती कार है होंडा WRV ये 5-seat SUV कार है लेकिन होंडा कंपनी के अच्छी गार है इस काड़ी के VX IMT variant में आपको sunroof मिल जाता है जिसकी कीमत है 9,79,000 रुपे की इस काड़ी में 1.2 लिटर और 1.5 लिटर डिजल इंजन का option मिलता है यानि इस कार में भी दोनों इंजनों का option मिलता है और दोनों ही गेरबोक्स का automatic भी ले सकते हैं आप मैनवल भी ले सकते हैं आपको इसा भी choice कर सकते हैं फिर जो सबसे सस्ती sunroof वाली कार आई यह होंडा जैस जी हाँ यह फाइप सेटर हैचबेक कार है इस काड़ी के ZX वेरियंट में आपको sunroof मिल जाता है जिसकी एकशोरों कीमत है दिल्ली के हसाब से 8,73,000 रुपे की इस काड़ी में पैट्रोल इंजन का option मिलता है और वो automatic और manual दोनों transmission के option मिलता है इसमें 1.2 लेटर पैट्रोल इंजन मिलता है जो की काफी अच्छा इंजन है तो यह वो 10 कारे हैं जिनमें आपको sunroof मिल जाता है और यह सस्ती कारे है इनमें सबसे सस्ती होंडा जैस है फिर होंडा WRV फिर तीसरे नमबर पर वैन्यू आई यह औ अच्छा लगता है वैसो sunroof से अंदर की looking काफी अच्छी लगती है आप हमें बताईए कि आपको कैसा लगता है sunroof